वेलकम टो मैं चानल, आज के वीडियो में मैं आप लोगं को बताने वाली हूँ बालों को रीगरोथ करने का शिम्पल तरीका बताने वाली हूँ इसे आपके बाल healthy तरके से grow होंगे और strongly grow होंगे आज मैं आपको एक effective DIY remedy बताऊंगी इसका इस्तमाल से आपके बाल healthy और strong होंगे और आकर dry damaged hair भी repair होगा split and speak problem भी कम होता है dandruff heart तरकी के hair problems का solution इस वीडियो में आप लोग को मिलने वाले तो चलिए वीडियो को देखते हैं अब इसके लिए एक बाल में एक चमच आमला पोड़र और एक चमच फुल मुलतानी मिटी पोड़र और इसमें आदा कब दही आइड करके mix करना चाहिए अगर आपके बाल long है तो आप एक कब दही आइड कर सकते अगर आपके बाल मेडियम है तो आप आपकब दही आइड कर सकते हैं दही आइड करके mix किजिए और दही आइड करने के बाद फाइनल इसमें आइड करना है आदा कटा हुआ नेम्बू करस यह आपका बालम के डेंडर्फ को हटाता है आपका बालम को हेल्डी और कलीन लगता है और आपका क अ llega इसमें व्हाल कब का यह आइड आपको ड़ुं आपके के आइड को क्लीन रख़ता है यह जब आपका हैर फॉल कंट्रूल में आएगा जब दैंडर्फ होगा तो हैर फॉल जादा होता है और इसलिए इसमें मैंने नीम्बू आड़ की ती नीम्बू आपका scalp को clean और healthy रखता है जब scalp healthy होगा तो air growth automatically आजाता है इसके अंदर है आमला पोडर यह आपको बालों को रिग्रोत करने में मदद करता है इससे बाल स्ट्रॉंग होंगे हेल्दी ग्रू होने लगेंगे और इसमें है फुल अर्थ मुल्तानिमिटी पोडर यह आपका बालों को नौरुशिंग करता हैं कंडिशन करता हैं सॉफ्ट बना देता है, split and damage hair को रिपेर करके आपके बालों को healthy रखता है, इस सारे ingredients, गरिली ingredients से, ये hair pack को आफ हफते में दो बाद जिरू ट्राइ कीजिए, शाम्पू करने का आदे गंटे के पहले पूरे बालों में लगा लीचिए, आदे गंटे के बाद पाने से इस hair pack को अच्छी तरह वाश करके शाम्पू करना है, खोशिश कीजिए hair बल शाम्पू करने की, इससे आपके बाल healthy होंगे और grow होने लगेंगे जल्दी से जल्दी, यह 100% safe effect to hair care remedy है, अगर आपके hair color हैं तो फिर भी यूज़ कर सकते हैं, यह 100% safe effect to है, इसके लिए बेल सिम्बल को जरूर क्लिके,